अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। पिछले मॉड्यूल में हमने Social Entrepreneurial Motivation पर in terms of push factors बात की कि वो कौन सी चीज़ें हैं, वो कौन से फैक्टर्स हैं जो किसी एंटरप्रेन्योर को पुश करते हैं कि वो एक सोशल मिशन अडॉप्ट करे और किसी समाजी मसले को हल करने के लिए कोशिश करे, लोगों की ज़िंदगी में बेहतरी लाए। इस मॉड्यूल में हम Pull Factors की बात करेंगे कि वो क्या है जो सोशल एंटरप्रेन्योर को अट्रैक्ट करता है कि वो किसी मिशन को अडॉप्ट करे और किसी मसले को हल करने के लिए कोशिश करे या माशरे की बेहतरी में अपना कंट्रीब्यूशन या सोशल इम्पैक्ट छोड़े। वो चीज़ें जो हैं उनको हम Pull Factors कहते हैं। Social Entrepreneurship में एक्चुअली Pull Factors जो हैं वो पुश फैक्टर्स की निस्बत ज़्यादा होते हैं। वो बहुत कम सिचुएशंस हैं जिनमें आउट ऑफ नेसेसिटी कुछ लोग जो हैं वो किसी काम को शुरू करते हैं, ख़ासतौर पर सोशल एंटरप्राइज को शुरू करते हैं। Basically they are attracted to the issues and to the solutions, तो Pull Factors जो हैं वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल अदा करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, आम फहम बात है कि हम में से किसी के सामने भी कोई अपॉर्चुनिटी होगी तो हम उसको ज़रूर अवेल करेंगे। अगर आपके सामने अपॉर्चुनिटी ग्रेड बेहतर करने की है, आ जाती है, तो आप ज़रूर करेंगे। अगर किसी बिजनेसमैन के सामने प्रॉफिट इंक्रीज़ करने की अपॉर्चुनिटी आती है तो वो उसको ज़रूर अवेल करेगा। तो सोशल एंटरप्रेन्योर्स के लिए सोशल अपॉर्चुनिटी जो है वो एक अट्रैक्शन होती है। सोशल अपॉर्चुनिटी, जैसे कि हम पीछे बात करते आए हैं इस कोर्स में, से मुराद ऐसी सिचुएशन है जो कि तकाजा करती है कि एक्शन लिया जाए, कोई काम किया जाए, और वो विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी ओपन होती है जिसके सोशल एंटरप्रेन्योर जिससे फ़ायदा उठाता है और अपना काम शुरू करता है या मसले को हल करने की कोशिश का आगाज़ करता है, यानी एंटरप्राइज़ को इस्टेब्लिश करता है। सोशल अपॉर्चुनिटी जो है वो कोई डिज़ास्टर हो सकता है, कोई जैसे नेचुरल डिज़ास्टर्स हैं, वो कोई मसला हो सकता है जो एक अरसे से लोगों को तंग कर रहा हो, वो कोई पर्सनल एक्सपीरियंस हो सकता है सोशल एंटरप्रेन्योर का, या उसके फैमिली फ्रेंड्स या उसके माहौल या उसके मुल्क से रिलेटेड कोई इशू हो सकता है जो कि उसकी तवज्जो अपनी तरफ खींच ले कि इसको हल करना ज़रूरी है। तो social entrepreneurs usually they feel attracted, they feel pulled कि ये वो अपॉर्चुनिटी है जिसको अवेल करते हुए I can make a difference, I can contribute to the wellbeing of the society, तो वो उसको जो है उस अपॉर्चुनिटी को अवेल करते हैं।
Social entrepreneurs have a desire to innovate, और ये चीज़ उनको एक उनके लिए पुल फैक्टर है कि वो अपनी उस ख्वाहिश को इन प्रैक्टिस किस तरह से प्रैक्टिस करें, वो इनोवेट करके दिखा सकें कि वो लोगों से कुछ मुख्तलिफ कर सकते हैं, कुछ ऐसा जो पहले कभी किसी ने नहीं किया। और ये इनोवेशन जो है वो आइडिया की सिर्फ नहीं है, उसमें उस आइडिया को इम्प्लीमेंट करने के तरीके शामिल हैं। वो नए इश्यूज़ अडॉप्ट करने से लेकर पुराने इश्यूज़ के नए किस्म के हल हो सकते हैं, ऑर्गेनाइजेशन का नया स्ट्रक्चर हो सकता है, नया तरीक़ाकार काम करने का हो सकता है। यानी इनोवेशन जो है is a key for social entrepreneurs कि वो अपने अंदर का जो डिफरेंट ह्यूमन बीइंग है, जो उसे बाकी लोगों से अलग करता है, वो उसको पुल करता है कि मैं अपनी ये इनोवेशन जो है इसको डेमॉन्स्ट्रेट करके दिखा सकूं कि ये महज आइडिया नहीं है, मैं सिर्फ मुख्तलिफ सोचता नहीं हूँ या ख्याली पुलाव नहीं पकाता, बल्कि actually I can do something different जो कि will make difference in people's lives in terms of social impact. इसी तरह दीगर Pull Factors जो हैं उनमें रोल मॉडल्स शामिल हैं। आप ज़्यादातर बड़े सोशल एंटरप्रेन्योर्स जो हैं उनकी अगर आप बायोग्राफीज़ या ऑटोबायोग्राफीज़ उठा के देखें तो आपको रोल मॉडल्स का ज़िक्र मिलता है। ये रोल मॉडल्स उनके पेरेंट्स हो सकते हैं, ये रोल मॉडल्स उनकी फैमिली, उनके सिबलिंग्स, उनके दोस्त हो सकते हैं, ये रोल मॉडल्स जो हैं वो कोई और सोशल एंटरप्रेन्योर्स हो सकते हैं, और ये रोल मॉडल्स जो हैं वो वाक़यात और कम्युनिटीज़ भी हो सकते हैं कि उन्होंने कुछ ऐसा देखा कि काश मैं भी ऐसा कुछ कर सकूं। किसी ने कुछ बहुत अच्छा किया ज़िंदगी में, किसी ने कोई कारनामा अंजाम दिया, तो they feel pulled के हम भी कुछ ऐसा करें जिससे लोग जो हैं हमें याद रखें या हम माशरे में कंट्रीब्यूट कर सकें। रोल मॉडल्स जो हैं वो ज़रूरी नहीं है पर्सनालिटीज़ हों, अगरचे आम तौर पर रोल मॉडल्स जो हैं वो पर्सनालिटीज़ होते हैं, और सोशल एंटरप्रेन्योर्स के केस में अमूमन सोशल एंटरप्रेन्योर्स ही होते हैं। ऐसा कम होता है कि कोई सोशल एंटरप्रेन्योर किसी खिलाड़ी या किसी सियासतदान से मुतासर हो के कोई एफर्ट करे या कोई एंटरप्राइज जो है वो इस्टेब्लिश करे। यूजुअली सोशल एंटरप्रेन्योर जो हैं पहले उनसे वही उनके रोल मॉडल्स होते हैं, या अमूमन जो सोशल एडवोकेट्स, सोशल मूवमेंट्स के लीडर्स या कम्युनिटी लीडर्स जो कि सोशल कॉजेज़ को लेके चल रहे होते हैं, वो रोल मॉडल का एक तरह से वो उन्हें पुल करते हैं, सोशल एंटरप्रेन्योर्स को, उनको अट्रैक्ट करते हैं कि हम भी कुछ ऐसा करें कि अपने आप को डिस्टिंग्विश कर सकें। इसी से रिलेटेड एक और पुल फैक्टर है जिसको सेल्फ रियलाइजेशन कहते हैं।
सेल्फ रियलाइजेशन में कई चीज़ें आ जाती हैं। मसलन आपको कॉन्फिडेंस है कि आपके अंदर कुछ ख़ास सलाहियत है, कैपेबिलिटी है, आपके पास कोई स्किल्स हैं जिनके ज़रिए से आप कुछ बेहतर कर सकते हैं, आप दूसरों को फ़ायदा दे सकते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं आप उनको डेमॉन्स्ट्रेट करना चाहते हैं, अपनी सेल्फ को रियलाइज़ करना चाहते हैं, अपना कॉन्फिडेंस, अपनी स्किल्स, अपनी कैपेबिलिटीज़ जो हैं उनके ज़रिए से you want to make a difference. तो ये चीज़ आपको पुल करती है कि आपने आप अपने आप को ऐसे एक्सप्रेस करें थ्रू एंटरप्रेन्योरियल एक्टिविटीज़ के लोग जो हैं वो आप पर ट्रस्ट कर सकें, आपके अंदर जो सलाहियत है उसको ता, उसकी तारीफ़ कर सकें, उसको अप्रिशिएट कर सकें। फॉर एग्ज़ाम्पल हम उसमें मिसालें ले सकते हैं, डॉक्टर अमजद साकिब हैं। अगर आप अमजद साकिब की ज़िंदगी को गौर से देखें या आप उनकी बात को सुनें तो he was like standard bureaucrat, जैसे कि हमारे यहाँ ब्यूरोक्रेट होते हैं, अपना काम वो ठीक कर रहे थे, लेकिन what motivated him, what pulled him was उनकी ज़िंदगी में जो एक उनकी कैपेसिटी थी इस्लामिक अंडरस्टैंडिंग की, जो इस्लामिक टीचिंग्स हैं उनको समझने और उनको इम्प्लीमेंट करने की। हम सारे बचपन से पढ़ते आ रहे हैं मुसलमान भाई भाई हैं, लेकिन ये जो मुआख़ात का तसव्वुर अख़ुव्वत के कामों में आया कि लोग जो हैं वो बराबर हैं और कर्ज़ हसना जो है अगर उसके ज़रिए से उनकी ज़रूरत पूरी हो जाती है तो इसमें कोई हर्ज नहीं है, इससे लोगों की ज़िंदगियां बेहतर हो सकती हैं और भाईचारा जो है वो माशरे में और इक्वालिटी और इक्विटी बढ़ेगी। ये आइडिया डॉक्टर अमजद साकिब के एक तरह से सेल्फ रियलाइजेशन थी, वो अंडरस्टैंडिंग जो उन्हें इस्लामिक टीचिंग से हुई और उसको उन्होंने इन प्रैक्टिस किया, जिससे उन्हें कॉन्फिडेंस बढ़ा कि एक्चुअली इस्लाम वो चीज़ है, वो टीचिंग्स हैं जो कि महज़ रिचुअल्स नहीं हैं बल्कि इन प्रैक्टिस इंसानी माशरे और इंसानी ज़िंदगी को बेहतर बना सकती हैं। इससे क्या हुआ कि उनका अपनी ज़ात पे, अपनी समझ पे और अपनी capacity to translate ideas into practice जो है उस पर कॉन्फिडेंस बढ़ा और वो अपने आप को और अपनी सोच को प्रैक्टिकली एक्सप्रेस कर सके। माशरे के अंदर जो इनइक्वालिटीज़ हैं, जो वल्नरेबिलिटीज़ हैं, जो एक्सक्लूजन्स हैं, वो एज से रिलेटेड हो सकते हैं, वो जेंडर से रिलेटेड हो सकते हैं, वो एथनिसिटी से रिलेटेड हो सकते हैं, वो क्लास डिफरेंस हो सकते हैं। ये चीज़ें, ये इनइक्वालिटीज़, ये डिस्क्रिमिनेशन जो है वो अट्रैक्ट करती है सोशल एंटरप्रेन्योर्स को कि इसको एड्रेस किया जाना चाहिए।
कुछ भी अनजस्ट नहीं होना चाहिए। ये वो सिचुएशन है जिसमें वो अपनी सलाहियत, अपनी ज़ात, अपना वक्त जो है वो लगाकर इन सिचुएशन को, इन डिस्पैरिटीज़ को कम कर सकते हैं या दूर कर सकते हैं, और ये चीज़ उनको अट्रैक्ट करती है और वो अपना सोशल एंटरप्राइज इस्टेब्लिश करते हैं to address those exclusion and vulnerabilities. Thank you.